यहाँ पर आज हम कंप्लीट करेंगे क्लास एट्थ एक्सरसाइज 3.3 का question number six. Question number six क्या है? Two adjacent angles of a parallelogram have equal measure. दो एंगल्स हैं एडजेसेंट एंगल्स पैरेललोग्राम के, वो दोनों जो है बराबर हैं। उसके बाद फर्दर हमें कह रहा है कि find the measure of each of the angles of a parallelogram. हमें बाकी सारे एंगल जो है पैरेललोग्राम के निकालने हैं। जिस तरीके से हमने ऊपर वाला क्वेश्चन किया वैसे ही ये भी करेंगे। तो यहाँ पर पहले क्या करेंगे हम, पहले हम जो है यहाँ पर फिगर बनाएंगे ताकि हमें जो है क्वेश्चन अच्छी तरीके से समझ आए। इसको हम पी क्यू आर एस, ठीक है, इसको लिया हमने। और यहाँ पर हमें कहा गया है कि दो एडजेसेंट एंगल जो है वो बराबर हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर हम ये एक्स लेंगे तो ये भी जो है यहाँ पर एक्स ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लेट एंगल पी जो है वो हमने किसके बराबर लिया, एक्स के बराबर, और एंगल क्यू जो है वो भी हमने एक्स के बराबर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम जानते हैं प्रॉपर्टी के हिसाब से एंगल पी जो है वो एंगल क्यू के बराबर होगा, ठीक है। सॉरी, एंगल पी और एंगल क्यू का जब हम सम करते हैं वो वहाँ पर जो है 180 डिग्री निकलता है, ठीक है। वाई? बिकॉज यहाँ पर हमने इससे पहले भी किया, because adjacent angles in a parallelogram are supplementary. यहाँ पर जो है एंगल पी जो है एक्स है और एंगल क्यू भी हमें एक्स है, यहाँ पर 180 डिग्री आ गया। अब यहाँ पर जो है फर्दर इसको करेंगे, इसको हम फर्दर यहाँ पर प्लस करेंगे, एक्स दो बार है तो टू एक्स आएगा, इक्वल है टू 180 डिग्री। यहाँ पर हमें जो है एक्स खाली रह गया और ये जो है इसके साथ नीचे आएगा, ठीक है। कैंसिलेशन करेंगे, two one are two nine are, ये जो है ज़ीरो इसके साथ। तो यहाँ पर हमें जो है एक्स क्या हमें निकला 90 डिग्री। अब यहाँ पर जो है एक्स हमें 90 डिग्री निकला। अब यहाँ पर फर्दर हम इनको एंगल पी जो है वो हमें जो है एक्स के बराबर था, वो भी किसके बराबर होगा 90। और इसी तरीके से एंगल क्यू जो है वो भी, वो हमें एक्स के बराबर था, अब वो भी किसके बराबर है 90 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों आ गए। अब बाकी रेस्ट हम यानी बाकी हमें ढूंढने हैं। तो यहाँ पर एंगल पी अगर यहाँ पर जो है इसके अपोजिट ये है, ठीक है, ये दोनों जो है आपस में बराबर होंगे, ठीक है। जितना ये है उतना ही ये भी होगा, क्योंकि ये प्रॉपर्टी से हमें पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी में ही देखा कि अपोजिट एंगल जो है वो बराबर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं इसको एंगल पी जो है, ठीक है, वो बराबर है एंगल आर, क्यों? Because Opposite angles in a parallelogram are equal measure. तो इसका मतलब यहाँ पर जो है एंगल P हमें 90 है, सो 90 डिग्री इक्वलेंट एंगल R, या और हम लिख सकते हैं एंगल R equivalent to 90 degree. ये हो गया इसका। अब इसी तरीके से जो है हम यहाँ पर जो है एंगल Q और एंगल S जो है आपस में बराबर हैं, तो यहाँ पर angle S equivalent to angle Q। क्यों? बिकॉज यहाँ पर सेम आप ऊपर वाला जो यहाँ पर हमने अपोजिट एंगल्स वाला यही सेम लिखोगे। एंगल S जो है यहाँ पर एंगल Q जो आ, किसके बराबर? 90 डिग्री के बराबर, तो एंगल S भी हमें 90 डिग्री, एंगल R भी 90 डिग्री, एंगल ये जो है P भी 90 डिग्री और ये भी जो है 90 डिग्री निकला है। इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।